हाय एवरीवन, आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी, मस्त और हेल्दी नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे बड़े तो बड़े बच्चे भी बहुत शौक से खाएंगे। मेरे हाथ में लौकी देख करके आपको लग रहा होगा कि लौकी का नाश्ता बच्चे कैसे खा सकते हैं, लेकिन देखते जाइएगा, मेरे बच्चे जो लौकी बिल्कुल देखना पसंद नहीं करते, टेस्ट भी नहीं करते, उन्होंने भी इस नाश्ते को बड़े शौक से खा लिया। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने एक छोटे साइज़ की लौकी ली है। अगर वेट में बताऊँ तो तकरीबन 400 से 500 ग्राम की लौकी है। इसे हम छील लेंगे और अब इसे हम ग्रेट करेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक गाजर को भी अच्छे से छील लिया है धो करके, और अब इन्हें ग्रेट करने के लिए आपको मीडियम साइड की तरफ से इसे ग्रेट करना है। यानी ग्रेटर में जो 3 साइड होते हैं, एक सबसे बड़ा, एक सबसे छोटा और जो मीडियम साइड होता है ना, उस साइड से हमें इसे ग्रेट करना है। ये देखिए, हमने यहाँ पर सारी लौकी को ग्रेट कर लिया है। अब गाजर को भी हम बिल्कुल इसी तरीके से मीडियम साइड की तरफ से ही ग्रेट कर लेंगे। ये देखिए, अभी से ही लग रहा है ना कलरफुल नाश्ता। अब इसमें हम डालेंगे 3 बड़े चम्मच ज्वार का आटा। ज्वार का आटा आपको किसी भी किराना शॉप से आसानी से मिल जाता है आजकल। अब इसमें डालेंगे 3 बड़े चम्मच सूजी। सूजी आप मोटी या बारीक कोई सी भी ले सकते हैं। मेरे पास मोटी थी ये पैकेट वाली, तो मैं वही डाल रही हूँ। और साथ ही डालेंगे इसमें थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और साथ ही 1 छोटी चम्मच पिज़्ज़ा सीजनिंग या फिर ऑरिगेनो डाल दीजिए। आधी छोटी चम्मच या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। 1/4 छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे और 1 चुटकी बेकिंग सोडा यानी कि मीठा सोडा या जिसे खाने वाला सोडा कहते हैं, ये डाल देंगे। और अब बिल्कुल साफ हाथ से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ज्वार का आटा हमें अपनी डाइट में ज़रूर रखना चाहिए। व्हीट फ्लावर से भी बेहतर होता है ज्वार का आटा। ग्लूटेन फ्री होता है और इसकी तासीर ठंडी होती है, तो आपको इसे गर्मियों में ज़रूर खाना चाहिए। ये हमने इसे मिक्स कर लिया है। अब इसमें 3 बड़े चम्मच बेसन डाल देंगे और बेसन डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये मिक्सचर मेरे हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट है, लेकिन बाई चांस अगर आपकी लौकी का साइज़ बड़ा है या अगर इसमें पानी थोड़ा ज़्यादा लगे तो आप इसमें 1 चम्मच या फिर 2 चम्मच बेसन या फिर ज्वार का आटा और डाल सकते हैं, पर मैंने और नहीं डाला है। अब मैं गैस पर एक उत्पम पैन रख दूंगी। अगर आपके पास ये ना हो तो आप इस नाश्ते को नॉर्मल तवे पर भी बना सकते हैं, जो कि मैं आपको आगे बना करके भी दिखाने वाली हूँ उस पर। अब इसमें 1 चम्मच घी पूरी कैविटीज़ में हम डाल देंगे और इसे ब्रश से पूरे में अच्छे से फैला लेंगे। और अब ये जो मिक्सचर हमने तैयार किया है, इसमें से 1 बड़ा चम्मच मिक्सचर लेंगे और इसे एक कैविटी में डालेंगे और इसे चम्मच से ऊपर से फ्लैट करते हुए बिल्कुल राउंड शेप दे देंगे। ये देखिए इस तरीके से। और बिल्कुल इसी तरीके से इस नाश्ते को आप नॉनस्टिक तवे पर भी बना सकते हैं। और आप मुझे कहाँ से, कौन से देश से देख रहे हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इस तरीके से आपसे जुड़ करके मुझे बहुत अच्छा लगता है। और ये देखिए, पूरी कैविटीज़ में हमने इस मिक्सचर को इस तरीके से रख दिया है, यानी लगा दिया है। और अब इसे ढक देंगे और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो टू मीडियम रखेंगे ताकि ये धीरे धीरे और अच्छे से सेक जाएगा।
और ये देखिए तकरीबन 3 से 4 मिनट लगे हैं और जब ये नीचे से सिक गया है, ऊपर से हल्का सा ड्राई हो गया है, तो हम इसके ऊपर थोड़ा सा घी लगा देंगे। आप चाहें तो इस नाश्ते को ऑयल में भी बना सकते हैं और ऊपर से हल्का सा इस तरीके से फैला देंगे। और ये देखिए अगर मैं इसको बीच में से उठाकर देखती हूँ तो ये देखिए ये पीछे से एकदम अच्छे से सिक गया है। तो बस अब हम इन सबको इस तरीके से पलट देंगे। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए इसी तरह की और नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए। ये घर की ही चीज़ों से बनकर तैयार होता है और बहुत ही हेल्दी नाश्ता है। अब इस नाश्ते को ऊपर से भी हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि ये नीचे से अच्छे से सिक जाएगा। यहाँ पर मैंने अमूल का डाइस चीज़ लिया है, आप चाहें तो कोई सा भी चीज़ इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। और अब एक बड़ा चम्मच चीज़ हम हर सर्कल के ऊपर यानी हर नाश्ते के ऊपर इस तरीके से रख देंगे। आप सोच रहे होंगे कि वैसे तो मैं बोल रही हूँ कि ये हेल्दी नाश्ता है लेकिन मैं इसके ऊपर चीज़ यूज़ कर रही हूँ, लेकिन देखिए कभी-कभी जो है ना हमें बच्चों के हिसाब से उनके टेस्ट के अकॉर्डिंग चीज़ों को मोल्ड करना चाहिए ताकि बच्चे इस नाश्ते को शौक से खा सकें। लेकिन इस नाश्ते को अगर आप बिना चीज़ के भी बनाएंगे ना तब भी बहुत टेस्टी है। आगे मैं जो नाश्ता बनाऊँगी वो बिना चीज़ के भी बनाऊँगी, तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। अब इसके ऊपर थोड़ा सा पिज़्ज़ा सीजनिंग छिड़क देंगे। अब इसके ऊपर हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज और साथ ही शिमला मिर्च और साथ ही बारीक कटा हुआ टमाटर। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप प्याज को स्किप भी कर सकते हैं। और अब इसे ढक देंगे और ढककर हम इसे लो फ्लेम पर पकने देंगे। और आपको इसे तब तक पकाना है जब तक ये नीचे से अच्छे से सिक ना जाए और साथ ही जो ऊपर चीज़ है वो पूरी तरह ना मेल्ट हो जाए, तब तक आपको इसे सेक लेना है। अब इसे रख देंगे पीछे वाले गैस पर और जो बाकी का बचा हुआ मिक्सचर है उसे हम बनाएंगे नॉर्मल यानी कि नॉन स्टिक तवे पर। तो यहाँ पर मैंने हल्का सा घी लगा दिया है और ये जो बचा हुआ मिक्सचर है इसमें मैं पानी डाल दूंगी, बिल्कुल थोड़ा सा, तकरीबन 2 से 3 चम्मच पानी डाला है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब ये सारा मिक्सचर हम यहाँ तवे पर डाल देंगे और इसे स्पैचुला से या फिर चम्मच से आप बिल्कुल इवनली इस तरीके से फैला दीजिए। जितना मोटा आप इसे बनाना चाहते हैं उतना रख सकते हैं। मैंने इसे नॉर्मल जितना चीला बनाते हैं ना बिल्कुल उतना ही रखा है। और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे और इसे हम खुला ही पकने देंगे। और ये देखिए ये चीज़ वाला नाश्ता बनकर के तैयार है। देखने में ही कितना बढ़िया लग रहा है ना, ये बहुत टेस्टी बना था फ्रेंड, बहुत ही ज़्यादा। और ये हम अगर इसको उठाकर देखते हैं तो देखिए पीछे इसके कितना बढ़िया कलर आ गया है, तो ये तैयार है। तो बस अब हम इसे जल्दी से गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। आप चाहें तो इसे ऐसे ही सर्व कर सकते हैं या फिर इसे टमाटो केचप के साथ भी सर्व कर सकते हैं। और ये जो चीला था ये भी थोड़ा सा सिक गया ऊपर से, तो मैं इसके ऊपर थोड़ा सा घी लगा दूंगी और इसे लो फ्लेम पर ही सिकने देंगे। और इस नाश्ते को हम गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। और लीजिए लग रहा है ना कितना मस्त, बहुत टेस्टी बना है। और लीजिए मैंने तो तैयार कर लिए हैं Healthy pizza bites. आप इस रेसिपी को क्या नाम देना चाहेंगे मुझे ज़रूर बताना। और ये दोनों साइड से अच्छे से सिक गए हैं और अगर मैं इसको टेस्ट करती हूँ तो एकदम शानदार इसका टेस्ट है। और इसमें चीज़ देखिए कितने अच्छे से मेल्ट हो गई है। ऐसा पिज़्ज़ा है जिसमें ना तो हमने मैदा डाला है और ना ही आटा और ना ही कुछ अनहेल्दी चीज़ें। थोड़ा सा चीज़ डाला है जिसे कि आप पनीर के साथ रिप्लेस भी कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। और आप चाहें तो इसे बिना चीज़ के भी बना सकते हैं जैसे कि हमारा ये नाश्ता बन रहा है।
देखिए जब ये नीचे से अच्छे से सीख गया है तो इसे पलट देंगे और दूसरी साइड से भी हम इसे अच्छे से सेक लेंगे, बढ़िया सा गोल्डन कलर आने तक। और लीजिए ये नाश्ता भी बन करके तैयार हो गया है। मैंने इसे सर्व किया है टमाटो केचप के साथ। आप इसे नॉर्मली चाय के साथ रूखा भी खाएंगे ना तब भी ये बहुत टेस्टी लगेगा। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लेना इसी तरह की और नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए। अब मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.